आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 4 Even and odd numbers तो even number किसको कहते हैं? Even number वो number होते हैं जो 2 से पूरी तरह से डिवाइड हो जाएं Exactly divided by 2 And odd number किसको कहते हैं? वो numbers जो 2 से डिवाइड नहीं हो पाते हैं जैसे कि मालीजे आपके सामने 8 है तो ये even number है 2 है ये भी even number है 3 और 5 अगर ऐसे नमबर आप गर आपके सामने आते हैं तो वो even नमबर नहीं है वो सारे odd number हैं मतलब कि even number हम उसको बोलेंगे which number is exactly divided by 2 and odd number which is not exactly divided by 2 ऐसा number जो 2 से पूरी तर से डिवाइड नहीं हो पाता है वो odd number है और जो अगर 2 से पूरी तर से डिवाइड हो जाता है वो even number है तो यहाँ पर exercise में देखिए Ring the objects in pair to find whether they are even or odd यहाँ पर उन objects को आपको जो भी दिये हुए है figure उनको आपको pair में यानि की दो-दो का circle करना है Then count and write the number in correct column उसके बाद फिर correct column में वो number even हो रहा है या फिर odd में जा रहा है उस column में आपको लिखना है जैसे कि यहाँ पर एक करके दिखाया गया है डॉल्स है यहाँ पर डॉल्स को pair में उसने circle किया हुआ है तूटू का pair बना के और उसमें एक डॉल्स जो है वो बच गई है इसका मतलब कि यह number जो है वो odd number है उसी तरह से next देखिए car का figure है तो car को भी हम तूटू के हिसाब से उसको circle करेंगे पहले में हमने दो car को circle किया फिर हमने दो car को circle किया और इसमें मुझे हम लोगों को एक भी car जो है वो extra नहीं मिली है तो यहाँ यानि कि यह जो है वो even number है और हम car को count करेंगे one two three four four number जो है वो even में आएगा तो four में हम even वाले column में लेखिए फिर देखिए keys का picture दिया हुआ है keys को भी हम two two का pair बनाते हुए करते हुए अगर ring करते हैं तो last में एक key जो है वो बच जा रही है यानि पिए अगर हम इस key को जो भी keys दी हुए अगर हम को count करें तो total nine key है one two three four five six seven eight nine तो nine जो है वो odd number होता है तो nine को हम odd वाले column में लेखिए उसी तरह से देखिए balloons है balloons को भी हम pairs में पहले circle करेंगे तो यहाँ पर भी एक balloon जो है वो बच रहा है तो इसका मतलब यह भी जो होगा वो odd में होगा यानि कि अगर हम total balloons को count करें one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen यानि कि जो 13 number है वो odd number है तो odd वाले column में हम 13 को लिखेंगे बाकी जो figures दिया हुए है इनको भी हम ऐसे ही solve करेंगे next page देखिए in circle the odd numbers in each row हर एक row में कुछ odd numbers हैं जिनको आपको circle करना है तो आप desert जो भी दिये हुए है उनकी last वाले desert को देखिएगा अगर last वाले desert जो है अगर वो two के table में नहीं आती है तो इसका मतलब की वो odd है और अगर वो two के table में आती है तो इसका मतलब की वो event है जैसे 11 दिया हुआ है तो 11 का last में हम देखेंगे one दिया हुआ है तो one जो है वो two के table में नहीं आता है इसका मतलब की यह odd number हो गया तो इसको उनकी circle करेंगे पिर 26 में जो six है वो two के table में आता है तो यह इस तरह से event number हो गया उसके बाद next देखिए 33 तो 33 का जब पीछे वाला number आप देखेंगे तो three है तो three भी जो है वो two के table में नहीं आता है यह भी odd number हो गया उसके बाद 48 48 का eight number देखिए पीछे eight जो है वो two के table में आता है 248 तो इस वज़ा से eight जो है वो even number है उसके 52 52 का भी हम पीछे two देखेंगे two जो है वो two के table में आता है 212 उसके तो यह even हो गया फिर 91 का one देखेंगे one two के table में नहीं आता है यानि कि यह odd number है याननि कि जो भी डिजिट दी हुई है यहां पर हम बस लास्ट वाले डिजिट को चैक करेंगे और उसमें ये देखेंगे कि वो टू के टेबल में आता है तो वो इढ़न है और अगर वो टू के में नहीं कौई है तो वो और है नेक्स्ट एक और हमने solve किया है रो उसमें देखिए 74, 56, 17, 9, 68 and 39 ये नमबर दी होगे जिसमें से 17, 9 और 39 जो है वो और नमबर है इसी तरह से बाकी जो रोज है इनको भी आप solve करेंगे नेक्स्ट देखिए इन circle the even numbers in each row हर एक रो में आपको even number को आप circle करना है यानि कि जो 2 से divide हो जाए तो पहले रो में दिया हुए 20, 33, 8, 47, 16 and 94 तो 20, 20 का हम पीछे वाला digit मैच करेंगे जो की है 0 तो 0 को अगर हम देखें तो 0 जो है वो देखा जाए तो even number में आता है तो ये 20 जो है वो even हो जाएगा next 33, अभी उपर आपको बताएगा कि 3 जो है वो 2 के टेबल में नहीं आता है यानि कि ये odd number है जिसकों छोड़ देंगे next है 8, तो 8 जो है वो even number है क्योंकि ये 2 के टेबल में आता है तो 4 है 8, उसके बाद फिर 47, 47 का हम 7 देखेंगे जो 2 के टेबल में नहीं आता है यानि कि ये odd number हो गया उसके बाद फिर 16, 16 में हम 6 को चेक करेंगे 6 जो है वो 2 के टेबल में आता है यानि कि ये even number है फिर 94, 94 का 4 चेक करेंगे जो 2 के टेबल में आता है यानि कि ये even number है इसी तरह से next row में 9, 14, 17, 2, 63 and 38 ये numbers किये लिए हो तो 14 जो है वो 2 के table में आता है यानि कि ये even number है उसके बाद 17 2 के table में नहीं आता है next 2 table में आता है 202 तो ये भी even number है और उसके बाद है 38 तो 38 का 8 हम चेक करेंगे जो कि 2 के table में आता है आता है ये लिए even number है इसी तरह से बाद की इससाइस को ही हम बुक में ही solve करेंगे Thank you